और यह वाप रहा हो गया हलो दोस्तों आज मैं इस्टेंड ने लेक्वा लेकिन अब क्या कर सकता हूं जबीन में रख करके यह वीडियो मैं बना रहा हूं तो स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल प्रसांत वेर में आप सभी का और आज मैं वीडियो बनाने वाला हूं हमारे पुराना जो कैंपस है सेंट्रल यूनिवर्सिटी और जारकेंट जो कि मैंने पिछले वीडियो में आप से कहा था तो आज हम उसी का ब्लॉगिंग करने वाले हैं तो यह हमारा प्यारा सा यूनिवर्सिटी अब इसके अंदर चलते हैं हम लोग बहुत सारी यादि फिर से ताजा करते हैं क्योंकि इस लॉक्डाउन में आप तो समझी रहे हैं आप भी घर में हैं हम भी घर में थोड़ा 500 मौके मिला है अभी फिलाल तो कॉलेज बंध है लेकिन यू यह हमारा यूनिवर्सिटी तो अभी हम लोग हैं पी अमसी चॉंक में एक्चली सारी सारी अभी हम हैं पी अमसी चॉंक में यह हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर एक और चॉंक है एक और चॉंक ने यहीं चॉंक है एक जो की पी अमसी नाम से फैमस है इसका फुल फॉर्म तो आप लोग जानते ही होंगे जो यहां के student है लेकिन जो नहीं जानते हैं के लिए मैं बता तोएंक इसका फुल फ़ॉर्म है पिया मिलंग चॉख यहां बहुत सारे पिया है जो कि अपने पिया से मिलते हैं और इसी को वज़े से इस जगा का नाम PMC चौक रखा गया पता नहीं क्यों लेकिन ये पिया मिलन चौक है और हम आपको यहां पर जितने भी डिपार्टमेंट है वहां पर अभी आपको हम ले चलते हैं और जो जो स्टुडेंट आप लोग यहां के हैं जो भी है आप लोग उन लोग का थोड़ो शयाद ताजा हो जाएगा क्योंकि सब लोग अभी लॉक्डाउन में अपने घर में है तो बहुत लोग मिस करते होंगे इस युनिवर्सिटी को तो जो लोग मिस करते हैं उनके लिए ये वीडियो है और जो लो आए हैं समझें ऐसा कोई बात नहीं कि और कोई काम दंधा नहीं लेकिन आप लोग को थोड़ा अच्छा लगए पस इसके वज़े से हम यहां आए ठीक है तो आपका जो है पूराना याब ताजा करा देते हैं घर के बगल में है मेरा युनिवर्सिटी तो चलिए शुरू क आप एक रखने पाते है कि तो एक्षड़ को तो अच्छड़ सी है नहीं है आपका इज пр ﷺP अरी साला यह देखिए यह रहा जोहार चौकी पूरा बंजर क्या हो गया मेरे उनिवर्सिटी को नजर लग गया साले का क्या इस्तिती हो गया देखिये और कितना अच्छा यह चमकता धमकता लाइट लाइट से एक दम दिखाई पड़ता था देखिए इसका स्थिती क्या हो गया चलिए अभी हम आपको यहां पर आपको एक मिनेट वेट कीजेगा यह मैं सकों का चौक ना पहुता आधा है हर डिपार्ट्मेंट के बाहर वाले जगे को उस दिपार्ट्मेंट का चौक जाता जाता यहां देख सकते हैं यह मास्कॉम चौक और आप हम ले चलते हैं वसे एक बात मैं आपको बता दू यहां पर एक जो भी गाओं के बचे लोग है वहां के बच्चे को यहीं के स्टुडेंट पढ़ाते थे उस संस्था का नाम था उन्नायन देखे यहां पर आप देख सकते हैं यह बहुत अच्छा काम था एक्चुली देखें यह सब मास्कोम का ही यह मास्कोम डिपार्टमेंट का सारे रूम्स हैं क्लास्रूम्स यहीं सब क्लास वगरा होता है और चलिए आगे और देखते हैं क्या है और क्या नहीं अरी बेटा डस्टवीन डस्टवीन लग गया देखें कुछ है किने कोई फेकने वाला है यहां ओ माइगाड देख सकते हैं हाँ है मतलब यहां लोग हैं इस दुनिया में डस्टवीन का यूज हो रहा यह रहा हमारा पानी पीने वाले यह क्या बोलते हैं अरे आप लोग कमेंट कीजाएगा यह है पंजाब नेशनल बैंक हमारा प्यारा से छोटा सा बैंक हमारे अंदर इन्वर्सिटी का इधर आप लोग करते ही ओंगे इधर फिजिक्स डेपार्टमेंट के मेस्ट्री डेपार्टमेंट और मैं वह आपको लेकर चलता हूँ अपने सबसे फइबरेट जगा पर जिसके बिना मैं इतना दिन से हो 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 बेचे हैं था यार यह रहा मेरा डिपार्टमेंट इधकर यह रहा हमारा पूरे डिपार्टमेंट से हैं यह रहा ताला बंद है इसमें आप देख सकते हैं सौरी अंगुली आ गया देखिए हाँ एकदम निकाल के जाएंगे चाचा और देखिए यह है उसी बगल में है म्यूजिक डिपार्टमेंट यह पूरा परफॉर्मिंग आर्ट्स में आता है यह रहा हमारा डिपाटमेंट हमारे डिपाटमेंट का जो यह है क्या बोलते हैं यार में डिपाटमेंट जिसको बोला जाता है जिसमें टीचर्स पगरा रहते हैं यह है देखिए यहां पर आपको दिखाते हैं फेकलिटीज के नाम यह हमें पढ़ाते हैं और चलिए फिर अब हम इधर से चलते हैं दर से चलते हैं और फिर आपको दिखाते हैं वैसे हम ज्याद़ा डिपार्टमेंट तो कवर कर पाएंगे लेकिन फिर भी हम आपको कुछ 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 डिपार्टमेंट्स दिखाते हैं इस जगह को बहुत लोग मिस्स करते होंगे और आपको दिखाते हैं आईए तब तक आप लोग मेरा जूता देखिए मैं कैसे चलता हूं देखिए मजा रहा है देखिए यह भी किसी का क्लासरूम हुआ करता होगा मुझे तो पता ने एक इस डिपार्टमेंट का है बट फिर आप लोगों के लिए थोड़ा सा जिद्दो जहत इधर सायद लाइफ साइन्स वगेरा का क्लासरूम से जो कि इधर क्लास होता था बेचारे सब रूम बच्चे को बुला रहे हैं आ जाओ आ जाओ अब तो आके पढ़ो यार हम पे लेकिन कोई आने वाला नहीं क्या कर सकते कोविट-19 चचा के चक्कर में दुनिया परसान है तो हम लोग कुन खेत का मुली भाई जो हम लोग कुछ कर लेगा तो बस यही है आपको दिखाते हैं और चलिए और सबसे इंपोर्टन चीज सबसे इंपोर्टन चीज यह है कि यार हम लोग क्लास करते करते कभी-कभी सकते हैं टॉलेट दिखा रहे हम अंदर थोड़ी दिखाएंगे और जाता नहीं जाता नहीं सोचिए यह कुँआ हमारा छोटा सा कुछ जाएं क्या अरे बोलिये का तो कुछ जाएंगे अच्छ छोड़ी है कमेंट में बताइए का नहीं तो अगले बारा कर पूछ इधर है मैथ्स डिपार्टमेंट का मतलब मैथ्स डिपार्टमेंट है इधर देखिए यह है मैथ्स डिपार्टमेंट यह है उनके टीचर्स फैकलिटी जो भी है देख सकते हैं आप लो यह प्रोफेसर पढ़ाते हैं और यह जो है क्लास्रूम हम आपको दिखा रहे हैं यह है इंडिजीनियस कल्चर स्टेडीज का क्लास्रूम यार मिस तो इस जगह को लोग इतना करते होंगे यह तुम क्या बताएं देखिएया रागिंग फ्री केंपस सच में रागन फ्री ही केंपस है सब ही हम लोग इतने भी सटुडिंट सब इतने मिल जूल करते हैं कि रागिंग करने का सवाल ही नहीं उठता यह पता नहीं कौन से ड् проб格 है आप लोग अगर जान रहे है तो कमेंड में ज़रूर बताईए कौन सा डिपार्टमेंट है उनको तो कोई आइडिया नहीं है भाई सा यह है केमेस्ट्री डिपार्टमेंट देख सकते हैं देखिए यह है डिपार्टमेंट आफ लाइफ साइंस यह है एसी एलजी का कैसी है कि पताने हां वही होगा अरे गरीब आद में हम को क्या पता एसी क्या है पूलर क्या है कूलर जैसे बहर से दिखा तो बोल दिये इतना लोड नहीं लेते हैं भाई साबु इधर आप देख सकते हैं यह नेनॉटेकनोलौजी का । डिपार्टे लेठी शोप उसी में गिंती आता है देखे, इसमें गोल्डेन- गोल्डेन विमसे सान। Ya लगा हुआ है नेनो साइन्स टेकनोलोजी आप देख सकते हैं हाँ वाट बीजी डेए देखिए इधर भी एक बात्रूम है अरे हमारी युनिवर्सिटी में इतना बात्रूम है कि मज़ा आजाता मतलब कभी प्रेसर लगे तो मज़ा ही आता है और क्या यह साइन्स लैब देखिए आप लोग देख सकते हैं यह साइन्स लैब यह दे बताइए एक मिनट क्या चचा क्या हुआ बबरी चोटे-चोटे बच्चा लोग है देखिए और बाबु देखिए बच्चा लोग है लिए लोग को छोड़ देते हैं परिशान नहीं करना चाहिए बेचारों का आख भी नहीं खूला अभी तर देखिए है बात्रूम लाला यह ड्रिंकिंग वाटर वाला यहां पर बेशिन था वह तो आपको भी दिख रहा है कहां बेशिन और हमें भी दिख रहा है भाई चल पढ़ने पाएं गलती हो गया माफ किजिए अब यह है एडवांस फीजिकल केमेश्टरी लाब आप देख सकते हैं देखने में तो सभी डिपार्टमेंट एक ही जैसा दिखता है बट इतना अच्छा लगता था यार जब यह यहां स्टुडेंट्स आते थे यार बहुत मिस्स करते हैं आप लोग भी करते होंगे यार हमको पता है चलिए जो नहीं करते हों भी जूड बोल रहे हैं अपने ही देखिए यह है सेंटर फ्लोर एपलाइट फिजिक्स लाब अब भगवान जाने ही सब क्या है भाई कुछ देखिए इधर कौन-कौन सा आपको मिल जाएगा फिजिक्स मिल जाए केमेस्ट्री माथमेटिक लाइफ सांस मास कॉम्निकेशन वाटर इंजिनियरिंग और सबसे इंपोर्टेंट चीज यह है MBA क्या है MBA का क्लास मतलब डिपार्टमेंट ओफ बिजनेस आड्मिनिस्ट्रेशन देख सकते हैं आप लो यहां क्लास होती है शायद वहां भी होती होगी I don't know यह रहा देख सकते हैं यह सब ऑडिटोरियम इस जगह पे बहुत लोग बैठा करते हैं होंगे बैठते थे आप तो लगता है साला सुरी लेकिन आप तो लगता है सूरज का बदूर गगं से चंदा का बदूर चमन से वैसा वाला फीलिंग आता है करन अर्जिन वाला कि एक है यह तो जगह मैंने पहले कभी आया है क्याक डोशापनावाला टाइप समझे रहना इस में》 मैंने बहुत सारे शोल्स कीये हैं आप लोग को बहुत अच्छा लगा देखिए अभी सारा चीज़ बंध हुई देखिए अगर आपको दिख रहा हो तो दिखी रहा हो जहां से आपको सामेश दिखाऊ देखिए और चलिए देखिए यह रहा वीरान सुंसान हमारा प्यारा सा छोटा सा युनिवर्सिटी जो कि अब सिफ् यह रहा Department of Computer Science and Technology देखिए अगर कैमरा ज्यादा हिल रहा है तो प्लीज भाई साथ कोई गुसा ही है का नहीं तो कि गुसाने वाला बात नहीं है भाई बहुत लंबा युनिवर्सिटी है बहुत बड़ा है चलते हैं ठक जाते हैं हाफ रहा भाई देखिए इस जगा को आप बगाते हैं यह हमारा प्यारा सा केंटीन था यह पिस्डी स्कॉलर लुक का जो रूम था भाई सब्सक्राइब हो माई गॉड हम तो स्मार्ट लगने हैं देखिए देखिए इस जगह पर परफॉर्म किया करते थे अब नजाने कब खुलेगा हमारा चोटा सा प्यारा सा यूनिवर्सिटी ओली ली ली यार आप लोग मिस करते ही होंगे ऐसा बात नहीं है अप लोग मिस्ने करते हैं घर यह रहा हमारा प्यारा सा कैंटीन हालत मैं आपको इसकी दिखाता हूं यार सबसे जरूरी चीज़ तो यही हो ओ माई गॉड ओ मा हालत अंदर तो हम नहीं जा पाएंगे लेकिन देखिए इसकी हालत क्या हो गई है देखिए हुरी भाइसवाल तो बहुत ज्यादा आपको कैसे दिखा ऐसे दिखाते देखिए इस लिए ऐसा है कि हुप हमारा सारह देपाट्मेंट कर गया है यह ढवर्यू से छिफ्ट कर गया है जारी मन क Three में कि इसके वाज़े देखिए हमारा थे स्पूर्स कंप्लेक्स इसके अंदर हमें जिम मिलते हैं और हम आपको भी दिखाएंगे boys hostel और girls hostel girls hostel के अंदर तो नहीं जाने का पर्मिशन है क्योंकि हम लड़का हैं गलती से हाँ गलती ही से भाई साब क्या कर सकते हैं देखिए इसकी स्थिती भी बहुत अच्छी है आप देख सकते हैं कि यह रहा हमारा चोटा से कबटी का मैट है यह सब उसके अंदर जिम है और इधर आप देख सकते हैं यह रहा गल्स होस्टल का यह इधर गारड़ बटी है और यह है अगे आप लाट पर ताइब अभी आपको लैब्रेरी के तरफ से होते बजाएंगे तो दर गल्स होस्टल भी आपको हम दिखा देंगे तो चली बॉइज होस्टल देखते हैं तो भाई और उनकी पहनों अभी हम आ चुके हैं बॉइज होस्टल की तरफ अब देख सकते हैं यह है शायद एफ प्लॉक है यह जो बहुत स्टार्टिंग में पढ़ता है ताला लगा हुआ है इस साइड आप देख सकते हैं छोटा स प्लेग्राउंड और अभी हां भाई रैगिंग फ्री कैंपस अब कितना बार बोलोगे हर जगह चितका दियो चलो ठीक मानगे भाई देख यह जो है खेलो तो यह एक तरह से फेस्टिबल के जैसा है हमारे युनिवर्सिटी में यहां बहुत सारे गेम होते हैं बहुत सारा कल्चरल प्रोग्राम होता है जिसमें आप फार्टिपेट कर सकते हैं और करते भी होंगे यह बॉइस होस्टल अब उतना ज्यादा दूर जाएंगे ने भाई यहीं से आप लोग को यादता जा करना है तो कर लिजे बाइग बस अब ताला लॉक ही है तो जो है सो क्लियर है अब इदर से हम लोग जाते हैं लब्रेडी तरफ से होकर ग्रल्सोटल को भी दिखा देते और यहांका जो धरममस्थल है उसको हम आभी आप लोगों को दिखलाएंगे मतलब यहां का जो मनदिर है मंदिर में बहुत लोग जाते हुए उनसे भी बहुत सारे लोगों की आस्था जुड़ी हुई है यहां के मंदिर से तो चलिए दिखाते हैं आपको तो चलिए अभी आपको दिखाते हैं गर्ल्स उस्टल्स अम अतला होस्टल्स स्वरी गर्ल्स होस्टल और हमारा छोटा सा लाइब्रेरी जिसके अंदर बहुत धेरों सारे किताब हैं भिन भिन प्रकार के यह हैं पीचडी स्कॉलर्स का होस्टल आइमें रिसर्च स्कॉलर का सॉरी कुछ भी बोल सकता है भाई लोग बॉइस का है गर्ल्स का नहीं है जो बाहर के उनको बोल रहे हैं जो यहां के हो तो जा नहीं रहे हैं यह हमारा प्यारा सा लाइब्रेरी जिसके पीछे साइड है हम लोग और अभी आपको हम दिखाते हैं इसके फ्रंट से देखिए ला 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 देख सकते हैं आप लोग यह रहा हमारा प्यारा सा लेब्रेडी यार मैंने भी बहुत इसके अंदर वक्त गुजारा है किताबों के साथ और चलिए हम दिखाते हैं आपको गोल्ज हो स्टील यह रहा जेनरेटर इसी से पूरा सप्लाई होता है भाई साथ ख्या सप्लाई होता है बेवकूप आदमी लोग मैं समझते हो यह साइलेंट पावर का जेनरेटर लेकिनी बहुत जोर सा वाज करता है धुआ के साथ क्या कर सकते हैं यह एड़ बीन का पीछ कोलर का ही होस्टल है लेकिन यह गर्ल्स का है और उधर जितने भी आप देख रहे हैं अब उतना कौन जा गए यार ठक गए यह सेमी चीज है हर जगा उधर जितना भी है सब वो गर्ल्स का है होस्टल और यह सब जो दिया हुआ है तारूर यह समाजिक तत्व से बचने के देखियों को कोई परिशान न कर सके और कोई है कि पुरा वेवहार ना कर सके तो अभी हम लोग देखिए हैं हमारा प्यारा मंदिर यह सब्सक्राइब अस्त व्यास्त हो गया बताएा इसे चलेगा यह रहा जेनरेटर इस जनरेटर का तो डैस हो गया है देखिए हम आपको पहलے मन्दिर यसो पहले पर देनि दिखाएंगे नहीं क्या स्थिती हो गया देखें देखेंड चन्द पर चला गया एहालत है है वैह इस आप कोई राता है नह तो कहां ही जोगा भाई साथ यह रहा हमारा प्यारास है मन्दिर देखें यहां बजरंग बली है दो बोले नहीं जा सकते हैं यहां पर भी बहुत शारी लोग आकर पढ़ते थे इसमें कि एक हम भी है हर यहां पर कुछ लोगों के साथ मिलने भी आते थे मतलब कुछ लोगों से मिलने आते थे यहां पर हाँ हाँ चलो चलो ज्यादा नहीं यह तुलसी जी है लोग आप लोग यहां मिलते ही होंगे शाम के वक्त थे जब थोड़ी क्या बोलते उसे संसेट हो जाते हैं संसाइन हां संसेट है जब भूप जब चला जाता था तब लोग यहीं गूंते थे जितने भी स्टुटेंट्स है अपने अपने फ्रेंस के साथ यहां घूमते थे देखिए इस जगह को यार हम भी बहुत मस्करते हैं जगह को देखिए हमारा छोटा सा बस है जो कि एयर कंडिशन मस्त बस है और इसके ड्राइबर तो एक नमबर आदमी है तो इधर इलावाद बैंक है यहां हमारा छोटा सा एंबुलेंस कभी भी कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो से फट से होस्पिटल ऐसे इसके अंदर होस्पिटल ह है बट सारे फैसलीटीज नहीं है तो उसके लिए है ताकि हम जल्दी से कोई बड़े होस्पिटल में स्टुडेंट या फिर किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम होता है तो वहाँ पर ले जाता ले जाया जाता है तो चली आपको एड्मिन के तरफ से ही ले जाते हैं अब जो होगा देखा जाएगा मद्दे मर्दा तो मद्दे खुदा जाख्वरा के साहियां मार सके ना कोई हाँ यही सब हाँ चली चली ज्यादा ग्यान ने देंगे वह साप लोग को दिखाने के लिए थोड़ा साप ल ब्रह्मन होता है वैसे शीवजे ब्रह्मन है अध्भूत देख सकते मास्कॉम के लिए सब बहुत आनिवारे हैं आना वहां तो आते जाते रहते हैं यहां हमारा प्यारा साइड्मिन देखिए यहां पर हम फ्लैग 15 अगस्त हो 27 जन्वरी हो यहीं पर हम सब खड़े हो करके राष्टगान राष्टगीत सब गाते हैं और और क्या गल्व से सीना चौड़ा करके यहां घूमते हैं और क्या देखिए तो चलिए अब आपको हम इतना ही आज दिखा पाएंगे वैसे कल मेरी एक और वीडियो आने वाली है तो उसके बारे में आपको आगे बताते हैं चलिए बाबाई अगर आपको एक मेटिक मेटिक मेंट कहां कहां अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो यहार प्लीज लाइक शेय बढए अधर और सबस्क्राइब शब्सक्राइब में इम्पोर्टेंट है उसको कीजिए कमसेगब ताकि मुझे भी आप लोगों के लिए कुछ कुछ करने में मज़ा आएगा खथा अब्लिक है चलिए बाइबाई टाटा गूडबाई गया लाइग अलोव यू लाइग ल लालालालाला